सो गाइस, अगर आप लोग अपने फ़ोन में ब्लूटूथ के माध्यम से स्पीकर को कनेक्ट करना चाहते हैं बट स्पीकर पेयर नहीं हो रहा है, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जैसे कि हम अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करते हैं, then यहाँ पे हम क्लिक करते हैं ब्लूटूथ की सेटिंग्स पे, और अगर हमें कोई भी आ, स्पीकर वाला ब्लूटूथ होगा उसको अगर पेयर करना होगा, अगर ना हो तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, आप लोग एक बार अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लीजिएगा। काफ़ी चांस है कि यह तरीके से आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। और अगर सॉफ्टवेयर अपडेट से कोई प्रॉब्लम होगी तो आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स पे, देन आप लोग को सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करना होगा। और अगर आप लोग के फ़ोन में कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आप लोग अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग का तीसरा सॉल्यूशन क्या है, आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करें, देन आप लोग को रीसेट सेटिंग्स पे जाना होगा, जो कि हर एक स्मार्टफोन में आप लोग को मिलेगी, तो आप लोग को रीसेट पे क्लिक करना होगा। और यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स, जिसमें कि मेंशन किया गया है ब्लूटूथ को भी। तो आप लोग सिंपल अपने फ़ोन में नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट कर दीजिएगा। नेटवर्क सेटिंग्स में क्या होगा, अगर ब्लूटूथ में किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आप लोग के फ़ोन में इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। और नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करने से आप लोग का स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होता, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। तो ये सॉल्यूशंस की मदद से आप लोग यह प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.